कोरोना की दूसरी लहर ने इंदौर में कई अपनों को हमेशा हमेशा के लिए दूर कर दिया। आलम यह है कि मुक्तिधाम में अस्थियाँ अपने विसर्जन का इंतजार कर रही हैं, लेकिन अपनों को मोक्ष दिलवाने के लिए परिजन नहीं आ रहे हैं। देखिए यह खास रिपोर्ट। कोरोना महामारी ने कई परिवारों से अपनों को छीन लिया। कई लोग बेवक्त इस बीमारी की चपेट में आने से काल के ग्रास में समा गए, जिनका कोविड प्रोटोकॉल के तहत मुक्तिधाम में अंतिम संस्कार भी हुआ। मगर इंदौर और आसपास के कई मुक्तिधाम ऐसे हैं जहां मृतकों की अस्थियां अपने विसर्जन का इंतजार कर रही हैं। मगर आलम यह है कि कई परिजन अपनों को मोक्ष दिलवाने के लिए भी आगे नहीं आ रहे हैं। ऐसा ही मामला जब कलेक्टर मनीष सिंह के सामने आया तो उन्होंने तुरंत अधिकारियों को इसके लिए निर्देशित किया। साथ ही क्षेत्र के जागरूक नागरिकों द्वारा इन अस्थियों का पूरी मर्यादा के साथ विसर्जन करने की बात कही।
हाँ, एक बड़ा एक संवेदनशील मसला एक बतलाया था सदस्य द्वारा कि वहाँ पर जो शमशान है उसमें जो अस्थियाँ जिनका विसर्जित नहीं होती हैं उसकी व्यवस्था कर दी है। मैंने तत्काल एडिशनल कमिश्नर देवेंद्र सिंह जी को बोला है कि वहाँ एक कमरा बना लें, उसको जन सहयोग से, बहुत सारे संगठन हैं जो इस तरह के कार्य में सहयोग देते हैं, उनसे हम लोग बाहर से जन सहयोग से बनवाएंगे और उसमें मटका रखेंगे और उसमें सुरक्षित रखी जाएंगी अस्थियाँ। और वहाँ के क्षेत्रीय जो जागरूक नागरिक हैं जो थे वहाँ पर, वो उसका अस्थि विसर्जन पूरी एक मर्यादा के साथ में करेंगे।
कृष्णा गुरुजी की माने तो वे अज्ञात अस्थियों का विधि विधान के साथ विसर्जन करते आए हैं। इस बार भी उन्होंने कलेक्टर से अज्ञात अस्थियों के विसर्जन का निवेदन किया है। प्रशासन की अनुमति मिलने के बाद अस्थियों का विसर्जन किया जाएगा।
सर्वप्रथम उन दिवंगत आत्माओं को जो कोरोना काल में जिनका देहावसान हुआ, उनको प्रणाम करते हुए, स्मृति प्रणाम करते हुए मैंने निवेदन किया है कलेक्टर साहब से कि जो अस्थियां, अज्ञात अस्थियां पड़ी हैं शमशान के अंदर, जिनको कोई ले जाने वाला नहीं है, क्योंकि अभी लॉकडाउन का टाइम है, अभी तो हम चाहकर भी कुछ नहीं करते, तो हम हर वर्ष ये प्रयास करते हैं। गत गत वर्ष भी हमने कलेक्टर आशीष सिंह जी थे, उनके साथ में डॉक्टर नटवर शारदा के एक सौ चौहत्तर लोगों की अस्थियां एक साथ हमने अज्ञात अलग अलग शमशान से इकट्ठी कर हमने उज्जैन सिद्धवट, जो अपने आप में एक तर्पण का स्थान है, वहाँ हमने पूजा विधिवत करके अर्पण करी थी। और हमारा प्रयास रहता है हर बार अज्ञात लोगों के लिए कुछ प्रार्थना करना, अज्ञात अस्थियों को लेकर जाना। इसी क्रम में मैं पुनः अनुरोध करना चाहूँगा जो मुझको सुन रहे हैं कि अगर बाय चांस आपके नॉलेज में कुछ अस्थियाँ ऐसी हैं जो शमशान में हैं या जिसका कोई ले जाने वाला नहीं है, या आप आर्थिक रूप से कमज़ोर ले जा सकते हैं, तो जब भी समय आएगा, जब भी मुझे शासन प्रशासन मुझे अनु, अनुमति देगा तो मैं बराबर लेकर जाऊँगा। और हर बार मेरा काम ही है। मैं आप सबसे अनुरोध करता हूँ, कृपया इस अज्ञात भय पर ना रहे कि आपकी अस्थियाँ रखी हैं, इसका क्या होगा, कुछ नहीं। पहला काम है आपको शासन के द्वारा, प्रशासन के द्वारा जो मापदंड है उसका पालन करना और इन चीज़ों को लेकर जाने का एक समय अलग आएगा, जब आएगा तब आर्थिक रूप से आप अपने परेशानी न झेलें तो मैं अपनी सेवाएं देने को तैयार हूँ मेरी Krishna Guru social welfare society के माध्यम से।
और हमेशा करता रहा हूँ। इस बार पुनः संकल्पबद्ध हूँ। जब भी आपको कोई दिक्कत आए तो जब भी मुझे अनुमति मिलेगी मैं ले जाने को सहर्ष तैयार हूँ और मैं मेरी सेवा मानूंगा इसको, और मैं उसी प्रकार सभी अस्थियों का वर्जन करूंगा जिस प्रकार मैंने मेरे माता पिता की की है।
कांग्रेस नेता सदाशिव यादव की माने तो लोग कोरोना महामारी से इतने हताहत हुए हैं कि अस्थियां तक लेने नहीं आ रहे हैं।
ये तो सब जगह यही हालत है क्योंकि इनसे कुछ संभल ही नहीं रहा है। वो दाह दाह संस्कार पे जो अस्थि संचय की बात आप कर रहे हैं, उससे भी खराब स्थिति है उनकी दाह अस्थियों की, कि वो तो आज ये भी कर रहे हैं कि झाड़ पे और जहाँ है, क्योंकि वहाँ जगह नहीं है। तो आप समझ सकते हो कि ये देख के ही उन्हें समझना चाहिए कि किस तरीके का काम हो रहा है और ये झूठे आंकड़े जो छुपाए जा रहे हैं कि अस्थियों भी संभाल इतने आदमी हताहत हुए हैं कि अस्थि लेने नहीं आ पा रहे हैं और इतना कोरोना से डर है और डर ये मृत्यु के कारण ही है।
देखा जाए तो जिन लोगों के जाने पर अपनों ने आंसू बहाए, आज उन मृतकों की अस्थियां ही मोक्ष पाने की आस में हैं। Bureau report, MP news, Indore.